मॉर्निंग यूरी फैमली कैसे हो आप सब आप सब आप सब बहुत अच्छ हो तो गाइस आज में जा रहा हूं राइड एशिया 2013 जो हो रहा है प्रगती मैदान में एंड मैं आज आपको दिखाने वाला हूं ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल लेटेस्ट इबाइक्स एंड स कर से एक्षैकल्स एंड पोट एक्यूटमेंट्स जो अभी मार्किट में नुई लॉंच हो तो चलते हैं आपको दिखाते हैं कौन-कौन इशिजे आई एंए एग्जिबिशन में चलते हैं इस बार भी माइफ एड क्लाइन पॉस्टिवी मोटर्स ने स्टॉल लगाई तो चलते हैं उनके स्टॉल पर दिखाते हैं कौन-कौन सी लेटिस इवाइक साइए इस गाड़ी कार्किंग में लगा दिया है जो भी आर या राइड एशिया अपनी गाड़ी से वह बहरोगा मंदिर के सामने पार्किंग है बहुत बड़ी पार्किंग है आराम से आके वहाँ प अब तो जैसा आप देख सकते हैं इस बार बच्चों के लिए भी बहुत सारी अच्छा अच्छे स्टॉल लगे हैं तो अगर मिले पस टाइम रहा तो मैं इनका भी लाइक आपको दिखाऊंगा बंबाए वन आपको दिखाते हैं अपने स्टॉल में आ चुके हैं तो गाइस चली आपको मिलवाते हैं पर्सुवी मोटर्स के फाउंडर मिस्टर विरिंदर सर से ही विरिंदर सर थैंकियो सो मच पर इंवाइटिंग में सर तीसरी बार लगाता है आप मुझे हमेशा बुलाते हैं थैंकियो सो मच तो सर बताइए कौन-कौन सी नहीं इवाइक अपने इस बार लाइक अपने स्टॉल में इस बार फीचर करी हैं अपको एक शोटो कराएंगे हम आपको किसमें अपने स्टॉर कराएंगे आपको फीचर करा आप बाटरी आप बैटरी आप बैटरी रिमूफ कर सकते हैं लिच इसमें डेटेचिवल बाप प्रवाइटरियुाहर गाईस इससे अच्छा चाहिए और बैटरी जो होती एक्ञें इश्सांसे प्रवाइटेश्यू र तरुन जी नेक्स्ट पहुंच के लिखते हैं । चलिए गाईशी मोडरी इसके फीचर लिखते हैं। सबसे पहले इसके में इसके हैड लाइट इसमें पांच से छे कलर अलग अलग चेंज होते रहते हैं ऑटोमेटिक इसमें नीचे इंडिगेटर में डीला राती है साब उपर हैड लाइट में भी आप जसे इसमें फोकस डालेंगे यह देखा है आपने ऑटोमेटिक कलर चेंज वोल्डन उसके बाद एक ब्लू कलर आता है ठीक है सार इसमें एक को साइड मिरर ये क्रोम वाले मिरर होते है सर किते ब्यूटिफुल लगए सर डिजिटल मीटर आता सर इसके अंदर चीक है और इसके थ्रोटल में स्पीड के लिए नहीं होता है इसमें सिर्फ फरंट और प्रशने के लिए तो पिछे लीथे मायन बैट याति है सर इसमें और इसके पिछे की जो टेल लाइट होती है यह यह भी कंप्लीट अधिया एक यह देखिए सर और नॉर्मल बलब नहीं लगे वाते इसमें लेड आते है इसमें इसमें एक यह कंप्लीट इसमें एंटर और इसमें सिकोर्टी परपज के लिए इसे लोग कर सकते हैं सर इसकी रेंज होती है 80-90 किलो मेटर बन चार्ज पी सिंगल फरसन और इसकी जो प्राइज बनी होती वो इसकी है 60,000 एक्सोरूम दिली इसमें बहुत चीज़े देखने को मिलेंगे लाइक साइकल्स, इबाइक, ट्वाइज, एन स्पोर्ट एक्विपमेंट सब मिलेंगे यहाँ पर इस पार राइड इशी अग्सिपिशन में बहुत सारे स्टॉल्स लगें और बूटिफुल बूटिफुल स्टॉल्स हैं तो जबसे ज़्यादा आइकैची जो है बच्चों के लिए वह यह है बच्चे से बहुत पसंद करते हैं इस बार बहुत कुछ देखने को नया-नया है लाइक हमेशा आते तो ई-बाइक बाइक साइकल ही दिखती थी बड़ इस बार इस बार इट सेक्शन भी बहुत अच्छे ह उनकी छोटी भी बाइसाइकल्स एंड एलेक्रिक छोटी सी कार बहुत कुछ है देखने को नया-नय ब्रैंड्ड्स है और राइड इस एक दम फ्री है तो आप तीन दिन आ सकते हैं फ्री में लाइक एंज्वाइगर सकते हैं तो गाइस देखिए एक नियु न्यू एबाइक सब्सक्राइस के मॉडल्स आया है यह देखिए किती ब्यूटिफुल एलेक्रिक वीकल है तो चलिया एंसे पूस्ते हैं Ma'am, can you please tell me about the features? Okay, so this mountain 17 inches tire, alloy wheels, this has a 3 kilowatt motor, it'll be coming with a 3 kilowatt battery as well It has a dual disc, it has a digital speedometer as well as another motor and it has 5 speed modes if you can have a look So it has a drive mode here, drive, lift, rear and this, reverse gear also, it has a reverse gear as well Okay, you can have good DRLs here, you can have an indicator This is a very good looking sports bike, sports bike nikal di ma'am a do Yes, for a very minimal price when it comes to the size and the design and we can also give customization of batteries For example, if we need a 150 kilometer range bike also, we can customize the battery here So the battery? We will be having all over around 2 models in this, one will be with a 3 kilowatt battery, one will be with a 3.6 kilowatt battery And ma'am, what will be the range of this e-bike? It will be 150,000 on road And what is the mileage ma'am? The mileage is 130 Km Single charge Single charge 130 Km Okay ma'am, thank you so much for the time So guys, Look at how many beautiful models came here E-bikes And here is the track to drive So guys, I have come to the exhibition This exhibition is very good, like ride Asia exhibition is very good So guys, I hope you guys like this video, please like, share and subscribe to my channel To make a new video, please let me get started Bye, bye! Thank you! झाल झाल